नमस्कार, सलाम। हम एक बार फिर चुनाव चक्र के साथ आपके सामने हैं। मैं हूँ मुकुल सरल। कर्नाटक में चुनाव को लेकर गतिविधियाँ काफी तेज हो गई हैं। गृहमंत्री और प्रधानमंत्री कर्नाटक के दौरे पर रहे। बातें, वादे, सौगातें बहुत हैं, लेकिन कर्नाटक सरकार के रिपोर्ट कार्ड पर बीजेपी बात नहीं करना चाहती, जबकि मुद्दे कई हैं। स्वास्थ्य से लेकर कानून व्यवस्था तक, विस्थापन से लेकर किसानों की आत्महत्या तक। आज हम इन्हीं जरूरी मुद्दों पर बात करेंगे। इन मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ रहेंगे कर्नाटक के बॉर्डर गोवा से पत्रकार और ट्रेनर राजकुमार। राजकुमार जी सरकारी योजनाओं से संबंधित दावों और वायरल संदेशों की पड़ताल भी करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं चुनाव चक्र। राजकुमार जी, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आप कर्नाटक राज्य की व्यवस्था को लेकर काफी समय से काम करते रहे हैं, निगाह रखते रहे हैं और चुनाव के इस दौर में तो खास तौर से। तो हम आपसे कर्नाटक के कुछ ज़रूरी मुद्दे, जो स्थानीय मुद्दे हैं, जो समस्याएँ हैं, उन पर बात करेंगे, जिन पर आमतौर पर चुनाव में बात नहीं होती या कम होती है, और इस समय तो दूसरे ढंग का शोर एक बरपा है और सत्तारूढ़ दल इन मुद्दों पर बात नहीं करना चाहता क्योंकि इससे उसका रिपोर्ट कार्ड खराब होता है। तो तीन चार मुद्दे हमारे सामने हैं, हम एक एक करके बात अगर करें तो किसी भी राज्य के लिए, उसके रिपोर्ट कार्ड के लिए, उसके शासन व्यवस्था को समझने के लिए आ, आती है सबसे पहले एक बात, कानून व्यवस्था। कानून व्यवस्था को लेकर कर्नाटक कहाँ खड़ा है, क्या स्टैंड करता है, और जैसा कि कानून व्यवस्था में आजकल एक साइबर क्राइम भी जुड़ गया है, तो पूरा इस कानून व्यवस्था पर जरा सा बताइए हमें आप, हमारे दर्शकों को।
शुक्रिया मुकुल जी। <clears throat> देखिए, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि एक तरह से रिपोर्ट कार्ड चुनाव से पहले पेश होने चाहिए, लेकिन ये दुर्भाग्य है कि उन पे बात कम होती है। उपलब्धियों के बहुत सारे डंके पीटे जाते हैं और अनाप शनाप आंकड़े उछाल दिए जाते हैं, लेकिन जो जरूरी बात है कि क्या स्थिति है यह नहीं बताया जाता, और उस स्थिति में कितना बदलाव हुआ, कहाँ तक पहुँचे, क्या अचीवमेंट, उस तरह से बात नहीं होती है, लेकिन हजारों करोड़ योजनाएँ और इस तरह की चीजें उछाली जाती हैं। जैसे अगर हम, आपने जो बात की कि जो कानून व्यवस्था है किसी भी प्रदेश के लिए, ये किसी भी गाँव के लिए, प्रदेश के लिए, देश के लिए, जिले के लिए बहुत बुनियादी चीज है। लेकिन अगर हम कर्नाटक की स्थिति देखते हैं कानून व्यवस्था के हिसाब से, तो आप देखिए कि ज्यादातर मामले, चाहे वो किडनैपिंग के हों, चाहे वो आप मर्डर के हों, चाहे वो बच्चों के खिलाफ जो अपराध हैं, चाहे वो महिलाओं के खिलाफ जो अपराध हैं, ना छेड़खानी के मामले हैं, ज्यादातर मामलों में मतलब एक का दुक्का को छोड़ दें तो ये जो शुरू पहले जो दस नंबर पे जो स्टेट हैं हमारे क्राइम के मामले में, कर्नाटक उनमें शरीक है। तो तो ये जो आ, आ, कानून व्यवस्था का सवाल है, ये कर्नाटक के लिए बड़ा क्रूशियल सवाल है। आमतौर पर लोग जो है कहीं कभी किसी प्रदेश को जंगल राज कह देते हैं, किसी ऐसा नहीं है कि वहां पे या उत्तर प्रदेश को कहेंगे कि ये क्राइम की राजधानी है, दिल्ली के बारे में भी, इन राज्यों के बारे में कुछ चर्चा तो
नहीं, अब उत्तर प्रदेश को नहीं कहते, अब उत्तर प्रदेश में रामराज कहते हैं, बिहार में फिर वापस जंगल राज कहते हैं।
हाँ, अब वो जी, जी जंगल राज आ गया वो वो <laughs> जी जी।
<laughs> ये एक पूरा जी
लेकिन इन कर्नाटक के बारे में इस तरह से बात नहीं होती कि वहां पे कानून व्यवस्था की स्थिति क्या है। और जो आपने एक बात और जोड़ी है, मैं आपको कुछ आंकड़े बताऊंगा, लेकिन एक जो महत्वपूर्ण बात जो आपने जोड़ी है साइबर क्राइम, क्योंकि साइबर क्राइम को इस समय पे छोटा करके बिल्कुल नहीं आंकना चाहिए।
जी।
क्योंकि साइबर क्राइम में क्या आता है, साइबर क्राइम में सिर्फ ऐसा नहीं है लोग सोचते हैं कि किसी ने फॉरवर्ड कर दिया होगा कोई गलत मैसेज, लोग आमतौर पे ये सोचते हैं किसी के साथ किसी का ओटीपी चुरा लिया होगा। सिर्फ ये चीजें साइबर क्राइम के अंदर नहीं होती है। साइबर क्राइम के अंदर जो है बहुत बड़ी बड़ी धोखाधड़ी होती है। साइबर क्राइम के अंदर आपके लैपटॉप पे, आपके मोबाइल फोन पे पूरा अधिकार कर लिया जाता है, आपके फोन के अंदर बहुत सारी चीजें इंस्टॉल कर सकते हैं, आपके लैपटॉप में इंस्टॉल कर सकते हैं, आपकी आइडेंटिटी थेफ्ट होती है। ये बहुत सीरियस क्राइम है, जिन ये इस लेवल के क्राइम है।
ये जैसे पेगासस भी हम इससे जोड़ के समझें तो जैसे उसमें सब कुछ हुआ खेल।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली जी जी जी।
जी
तो इस साइबर क्राइम को भी जो जिस तरह से हम देखते हैं वो थोड़ा सा उसको समझने की जरूरत है। लोगों को अभी इसका जो स्केल है वो नहीं पता है। ये बड़े सीरियस किस्म के केस हैं जिनके अंदर आप देखिए एनएसए जैसे केस से जो है वो कितने कुछ कार्यकर्ता और ये लोग जूझ रहे हैं कि लैपटॉप में किस तरह से प्लांट की गई चीजें और ये सब मामले हुए हैं। और इस साइबर क्राइम में बैंगलोर जो है वो पूरे देश में पहले नंबर पर है। और आपको
जी, साइबर सिटी भी वो कहलाता है और टेक्नो सिटी भी जी, और साइबर क्राइम में भी सबसे आगे।
साइबर क्राइम सिटी भी बन रहा है अभी। तो तो अगर इसमें देखिए जो एक बहुत ही चिंता का विषय है, जो मुझे लगता है कि ये सिर्फ कर्नाटक को तो होना ही चाहिए, ये पूरे देश के लिए भी चिंता का विषय है कि जो टोटल साइबर क्राइम के केसेस हैं उनमें से ऑलमोस्ट 75% बेंगलोर कंट्रीब्यूट कर रहा है।
जी
तो ये एक काफी गंभीर विषय है, इसको बहुत सारे लोग अभी तक, क्योंकि ये ऐसा क्राइम नहीं है किसी को चाकू मार दिया है ना, कोई एक ये एक उस दिख जाता है।
जी हाँ, वो तो एक वो सामने दिख रहा है, पर इसमें भी बहुत ज्यादा शोषण, यौन शोषण तक शामिल है साइबर क्राइम में। आपका पूरा का पूरा निजता का हनन है एक तरह से।
एग्जैक्ट ये क्राइम निजता का आनंद, ये बहुत मेंटल स्ट्रेस और आत्महत्याएं और ब्लैकमेलिंग और ये बहुत सघन्य जघन्य किस्म के क्राइम है। तो इसको उसकी पूरे तस्वीर को समझने की जरूरत है।
मैं आपको कुछ एक आंकड़े बताता हूँ जो आ, जो
जी जी, आंकड़े बताइए आप, क्योंकि आप आंकड़ों के हमारे, मैं इसलिए आप राजकुमार को इसलिए लेकर आया दर्शकों के सामने कि आप आंकड़ों पर बात करते हैं। जी।
जी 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 देखिए अभी आ, ये जो है जो हत्या के मामले हैं, हत्या के मामले 2019 में 1314 थे।
जी।
तो लेकिन 2000 जब 21 आया तो ये कम नहीं हुए, ये तेरह सौ सत्तावन हो गए।
जी। जी जी।
2020 में 1331 थे। तो अगर हम ये जो ट्रेंड देख रहे हैं तो इस ट्रेंड में बढ़ता हुआ बढ़ता हुआ देख रहे हैं।
जी, बढ़ता हुआ।
और हत्या के मामले में कर्नाटक जो है वो देश के जो पहले दस राज्य हैं उनमें शरीक होता है।
ठीक है।
ऐसे ही जो अपहरण के मामले हैं,
जी।
अप, अपहरण के मामलों में भी पहले दस राज्यों में शरीक है। दो हजार आठ सौ उनासी जो अपहरण के मामले कर्नाटक के अंदर दर्ज हुए हैं। इसमें एक एक आंकड़े के अंदर एक डायमेंशन है जो काफी चिंताजनक है, जो छह वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चे हैं उनकी हत्या के मामले में देश में कर्नाटक तीसरे नंबर पर है।
ओ जी।
तो ये तो इस ये जो आंकड़ा हमें ये बताता है कि जो बच्चों के साथ जो क्राइम का जो स्थिति है कर्नाटक में वो शायद ज्यादा गंभीर है, क्योंकि
तो क्राइम में आपने हत्या का आंकड़ा बताया, हत्या या अपहरण दोनों मिलाकर?
जी हत्या नहीं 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 हत्या के आंकड़े में, हत्या में दसवें नंबर पे पहले दस राज्यों में, और बच्चों की हत्या जो छह वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं उसमें ये तीसरे नंबर पे है।
हत्या। जी जी। जी।
तो ये एक काफी चिंता की का विषय है। अपहरण में भी ये पहले दस राज्यों में शामिल है, गैंग रेप, रेप और उसके बाद के।
अच्छा, मेरा एक बड़ा, क्योंकि महत्वपूर्ण मेरी हमारी चिंता जो रहती है महिला हिंसा, उसमें कर्नाटक कहाँ किस तरह से खड़ा है?
जी जी बताइए जी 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 महिलाओं के साथ जो छेड़खानी के मामले हैं सातवें नंबर पे है, जो इक्यावन सौ पांच केस दर्ज किए गए हैं वहां पे, रेप, गैंग रेप और फिर उसके बाद हत्या के मामले में छठे नंबर पर है।
जी।
वरिष्ठ नागरिकों के खिलाफ जो अपराध के मामले उसमें देश में छठे नंबर पे है। बच्चों के खिलाफ जो कुल मामले हैं उसमें सातवें नंबर पर है। और जो दलितों के खिलाफ, जो दलित जी जी दलितों के खिलाफ जो अपराध के मामलों में नौवें नंबर पर है।
और जी दलित, हाँ। जी।
और जो आदिवासियों के खिलाफ जो अपराध के मामले हैं उसमें सातवें नंबर पर है। और भ्रष्टाचार के मामले में चौथे नंबर पर है।
जी जी।
तो तो ये जो तमाम जो आंकड़े जो हमें दिखा रहे हैं, तो हमें एक तो ये ये छोटे स्केल नहीं है ना जितन जिस लेवल पर ये अपराध के मामले दर्ज किए गए। दूसरा, हमें ये ये आंकड़े बता रहे हैं कि कर्नाटक पूरे देश में किस पायदान पर खड़ा है। तो अगर हम अगर हम ये कहें कि अगर बीजेपी ये दावा करे कि पिछले पांच साल में अपराध के मामले में या कानून व्यवस्था के मामले में सुधार हुआ है, तो मुझे नहीं लगता कि ये इसमें कोई सच क्या इसमें कोई इसमें कोई सच्चाई है, क्योंकि आंकड़े कुछ और बयां करते
जी, ये बिल्कुल बेबुनियाद झूठा दावा होगा। मुझे लगता है कि इस पर एक पूरा अलग से एपिसोड किया जा सकता है। अभी हम और अगले मुद्दे की तरफ बढ़ेंगे।
आपसे हम बात कर रहे थे तो स्वास्थ्य एक, ये भी एक इंडिकेशन इंडिकेटर है किसी भी राज्य की उसको मापने का। स्वास्थ्य के मामले में जो हेल्थ का मामला है, इसमें हम जब भी बात करते हैं तो या तो बड़े अस्पताल हैं सरकारी एम्स जैसे, या प्राइवेट अस्पताल हैं जो
जी।
कर्नाटक में फैले हुए हैं। लेकिन किसी भी राज्य की जो स्वास्थ्य व्यवस्था होती है वो आप और हम जानते हैं, उसकी रीढ़ जो है वो प्राइमरी हेल्थ उसका सिस्टम होता है।
जी।
उसमें पीएचसी यानी प्राइमरी हेल्थ सेंटर और सीएचसी यानी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर शामिल है।
जी।
तो कर्नाटक में पीएचसी और सीएचसी को लेकर अगर हम बात करें तो वो कर्नाटक कहाँ अपने को देखता है?
जी मुकुल जी, बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। और इसमें देखिए, स्वास्थ्य खासतौर पे कोविड के बाद स्वास्थ्य को लेकर बहुत ज्यादा जागरूकता बढ़ी है, डर बढ़ा है लोगों का, और इसकी डिमांड भी बढ़ी है।
जी।
लेकिन अगर हम देख रहे हैं कि कोविड के बाद से, ये सिर्फ कर्नाटक की बात नहीं है, कर्नाटक के अलावा भी जो भाजपा जो है वो वो जो उपलब्धि के तौर पे गिना रही है, जो बहुत ज्यादा प्रचार कर रही है, वो कर रही है मेडिकल शिक्षा के बारे में। हमने हम मेडिकल कॉलेज खोले, एम्स और ये बड़े बड़ी जो संस्थानों के बारे में जो है वो प्रचार कर रही है बहुत सारे। उन प्रचारों में भी कितनी सच्चाई है, मैंने बहुत सारी रिपोर्ट इस पे
हाँ, आपने काफी वायरल उस संदेश उनकी Twitter और इन सबसे पड़ताल की है।
जी जी पड़ताल की है। तो लेकिन जो सबसे बुनियादी बात है, देखिए अभी भी आ, आ, ग्रामीण भारत जो है ग्रामीण देश है और वहां पर बहुत बड़ी संख्या में लोग निवास करते हैं जिनके पास बहुत आधुनिक सुविधाएं नहीं है, इतना पैसा भी नहीं है कि वो प्राइवेट प्राइवेट जगहों पे जाएं। तो वहां पर क्या स्थिति है, जो बुनियादी ढांचा है, जहां पे सब सेंटर है, जहां पे पीएचसी है, जो सीएचसी है या जो सब डिविजनल हॉस्पिटल, और फिर उसके बाद डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, उसके बाद मेडिकल कॉलेज आता है, ये हमारा एक बुनियादी ढांचा है स्वास्थ्य का।
जी।
तो इसकी क्या स्थिति है, इसके ऊपर कोई सरकार, इसके ऊपर कोई पार्टी है ना, ये बीजेपी ये नहीं बताएगी कि हम पीएचसी में ये सुधार करेंगे, ये नहीं।
पर जरा आंकड़ों के साथ अपनी बात रखिए आप। जी।
जी जी, मैं आंकड़ों के साथ बताता हूं आपको। जैसे हम कर्नाटक की बात करते हैं कि कर्नाटक में पीएचसी प्राइमरी हेल्थ सेंटर, तो कुल मिला के जो वहां की जनसंख्या, कितनी जनसंख्या है और वो कितनी निर्भर है पीएचसी के ऊपर। ये कर्नाटक में पांच सौ चौरानवे पी जो पीएचसी है वो रिक्वायर्ड है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर पांच सौ चौरानवे, ठीक है, ये मैं अर्बन का बता रहा हूं आपको।
जी। कितने चाहिए? जी।
लेकिन जो इन पोजीशन है वो तीन सौ तिरासी है। तो आप ये देखिए कितना कितना शॉर्टफॉल, ऑलमोस्ट 36% शॉर्टफॉल है। और इस ये जो तीन सौ तिरासी पीएचसी है इसके ऊपर तकरीबन तीन करोड़ लोग निर्भर हैं।
तो ये कितना बर्डन है। और ये मैंने आपको सिर्फ ये बताया कितना रिक्वायर्ड है और कितना इन पोजीशन है, ये नहीं बताया कि इनकी स्थिति क्या है।
स्थिति, स्टाफ कितना है वहाँ, डॉक्टर हैं नहीं है।
एग्जैक्टली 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 मैं एक ये रिपोर्ट है, जब इस बारे में राज्यसभा में सवाल पूछा गया कि पीएचसी, सीएचसी और इन सब के बारे में, तो जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री मनसुख Mansukh Mandaviya जी, उन्होंने एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए, ये फरवरी 2023 की बात है, उन्होंने अपनी बात कुछ तथ्य प्रस्तुत किए थे।
जी। जी।
मैं उसी रिपोर्ट के हवाले से ये सब बातें आपको बता रहा हूं। तो अगर ये 2005 का एक बार हम देखते हैं, क्योंकि इस रिपोर्ट में 2017 या 2018 जब पिछले चुनाव हुए उसका आंकड़ा नहीं है, लेकिन 2005 से और 2022 तक का आंकड़ा है। तो 2005 में जो है
जी। जी बताइए।
यहाँ पर कर्नाटक में 8143 सब सेंटर थे, सोलह सौ इक्यासी पीएचसी थे और दो सौ चौवन सीएससी थे, यानी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर।
हम्म। जी।
जो पिछले 17 साल है, यानी 2022 में छह सौ छह सौ चौदह सब सेंटर, चार सौ सत्तावन पीएचसी बनाए गए हैं, जबकि नए सीएचसी खोलने की बजाय बहत्तर सीएचसी बंद कर दिए गए हैं।
जी।
यानी कि सब सेंटर में और जो पीएचसी है उसमें थोड़ी बढ़ोतरी हुई है, सीएचसी जितने थे वो भी कम कर दिए गए हैं। तो ये पिछले सत्रह साल का आंकड़ा है, ये पिछले पा, सिर्फ पांच साल का नहीं है। तो आप देखिए ना, ये ये पूरा लेखा जोखा क्या बता रहा है कि किस तरह से चरमराई हुई है।
जी जी जी।
आपको और चीजें मैं बताता हूं आपको। छह हजार छह सौ इकहत्तर सब सेंटर ऐसे हैं जिसमें महिलाओं के लिए अलग से शौचालय नहीं है।
हम्म।
छह हजार छह सौ इकहत्तर तमाम तरह के।
जबकि पूरे देश में शौचालय को लेकर ऐसा आ, मुनादी है कि हर जगह शौचालय है, और जहाँ जी।
जी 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 जी, ऐसे लग रहा है कि जैसे कि मतलब ऐसी कोई जगह ही नहीं बची है जहां पे शौचालय ना हो, ले, लेकिन ये सब सेंटर की स्थिति है।
जी।
अगर अगर और एक बुनियाद, एक आप ये बताइए, जो हेल्थ सेंटर है वहां की एक बुनियादी जरूरत है कि वहां पे महिलाओं के लिए अलग से शौचालय जरूरी होना ही चाहिए।
बेशक। जी।
ये कोई ऐसा नहीं है कि मार्केट प्लेस है वगैरह वगैरह, वहां पे खास किस्म की जरूरत के हिसाब से लोग जाते हैं अस्पताल में। ये सब सब सेंटर मैंने आपको बताया, जो पीएचसी एक सौ छियासठ पीएचसी और ग्यारह सीएचसी में महिलाओं के लिए अलग से शौचालय नहीं है। ये तो बहुत बुनियादी सुविधा की मैंने आपको बात की। इसके अलावा अब आपको बताता हूं जो छोटी मोटी चीजों की जरूरत होती है। सीएचसी जो है, जो निचला पायदान है, उसमें सब सेंटर पीएचसी और फिर सीएचसी आता है, उसके बाद सब डिविजनल हॉस्पिटल आता है। सीएचसी पे रिकमेंडेशन है कि चार स्पेशलिस्ट डॉक्टर होने चाहिए और कुछ बुनी तीस एक बेड होने चाहिए, रेडियोग्राफर होना चाहिए, असिस्टेंट होना चाहिए, एएनएम इतने नर्स, और ये एक व्यवस्था है। एक्सरे मशीन, रेफरल फैसिलिटी होनी चाहिए। एक सौ बयासी सीएचसी में से एक सौ बावन में ही मात्र एक्सरे मशीन है।
बाकी में जो है ना एक्सरे की मशीन नहीं है। एक सौ उनसठ जो सीएचसी है उनके, उन पे ही सिर्फ रेफरल ट्रांसपोर्ट है। बाकी सीएचसी की स्थिति ये है कि अगर कोई हालत गंभीर हो गई, उसे आगे रेफर करना पड़ा तो उनके पास खुद का कोई वाहन नहीं है। तो इन सब के भरोसे तीन करोड़ लोग पड़े हैं। और इसके अलावा एक सौ तिहत्तर सीएचसी में ही सिर्फ फंक्शनल लेबर रूम है, एक सौ उनसठ सीएचसी में ही सिर्फ फंक्शनल ऑपरेशन थिएटर है। तो आप ये बताइए, operation theatre, labour room, referral transport, x-ray machine, है ना, ये ये सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं मैं, अभी स्टाफ की बात नहीं कर रहा हूं।
जी जी।
तो इंफ्रास्ट्रक्चर की ये स्थिति है, ये जो बुनियादी सुविधाएं वो नहीं है। आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं आपको मैं कि जो इमारतें हैं जो यहाँ की, हैरानी की बात यह है कि एक भी सीएचसी पीएचसी सब सेंटर ऐसा नहीं है जिसे आप ये कह सके कि ये आइडियल है, यानी जिसके पास खुद के सरकारी भवन हो। ऐसे बहुत सारे सैकड़ों ऐसे सीएचसी पीएचसी और सब सेंटर जिनके पास खुद का सरकारी भवन भी नहीं है। अभी मैं थोड़ी सी बात, अब मैं आपको, मुझे बस दो तीन मिनट और दीजिए, मैं आपको स्टाफ के बारे में बताना चाहता हूँ, क्योंकि देखिए अगर डॉक्टर नहीं है तो फिर गड़बड़ हो जाती है।
जी। जी बेशक।
ये जो मैंने
जी, कुछ भी नहीं है फिर तो, डॉक्टर नहीं है तो फिर उस भवन का कुछ कोई मतलब।
जी जी, भवन पे वहां पे मत्था टेक के थोड़ी ना आना, वहां पे इलाज कराना है।
जी जी बेशक। जी
जी जी। तो इसमें ये जो सीएचसी है वहां पे चार स्पेशलिस्ट की रिकमेंडेशन, पूरे कर्नाटक में मात्र सोलह सीएचसी, सिर्फ सोलह सीएचसी ऐसी हैं जिनमें ये चारों स्पेशलिस्ट डॉक्टर उपलब्ध हैं।
जी।
तो ये लोग कहाँ जाएं? उन इन हॉस्पिटल या इन सीएचसी के होने का मतलब क्या, जब वहां पे बाल रोग विशेषज्ञ नहीं है, प्रसूति एवं स्त्री रोग विशेषज्ञ नहीं है, वहां पे सर्जन नहीं है, फिजिशियन नहीं है। तो ये स्थिति है वहां के डॉक्टरों की। अब जो सहायक स्टाफ है, सहायक स्टाफ की अगर बात करें तो सब सेंटर पर महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के सोलह सौ इकसठ पद खाली पड़े हैं, जो बहुत ही एक तरह से सिर्फ चिंता की नहीं शर्म की भी बात है। सब सेंटर लेवल पर पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के अठारह सौ उनासी पद खाली पड़े हैं। पीएचसी स्तर पर महिला स्तर के जो कार्यकर्ताएं हैं, स्वास्थ्य कार्यकर्ता एएनएम, उनके तेरह सौ तिरासी पद खाली पड़े हैं। पीएचसी स्तर पर हेल्थ असिस्टेंट के बारह सौ साठ पद खाली पड़े हैं और ग्रामीण प्राथमिक चिकित्सा केंद्रों में डॉक्टरों के चार सौ चौदह पद खाली पड़े हैं।
ये आंकड़े हमारे पास वो है जो सरकार खुद उपलब्ध करा रही है राज्यसभा में या जवाब दे रही है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, राज्यसभा में सरकार ने जवाब दिया जिस रिपोर्ट के हवाले से ये, और ये जो रिपोर्ट है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की रिपोर्ट है, ये उनके स्टेटिस्टिक्स है।
जी।
अब जो इसके जो सामुदायिक स्वास्थ्य स्तर पर कितने सर्जन होने चाहिए, इसमें एक बड़ा, बड़ा खेल है। अब मैं हैरान होता हूं कि अपने देश की, अपने ही लोगों के लिए जो ग्रामीण जो मेहनत करते हैं इस देश को चलाने में, वो अपना खून पसीना बहाते हैं, इसी देश के नागरिक हैं, उनके बारे में किस तरह से सोचती है हमारी सरकार। जो सैंक्शन पद हैं, सामुदायिक स्तर पर एक सौ बयासी सर्जन चाहिए, लेकिन सैंक्शन कितने हैं? 48। मतलब आप भरिए मत, सैंक्शन तो पूरे कीजिए।
जी।
एक सौ बयासी सर्जन चाहिए, मात्र अड़सठ अड़तालीस पद सैंक्शन है, इनमें से भी मात्र सोलह पद भरे गए हैं।
ओहो।
अब अब इसको क्या कहें?
तो राजकुमार जी, मुझे लगता है जैसे अभी हमने कानून व्यवस्था की बात की, ये स्वास्थ्य की बात की, ये विषय ही अपने आप में ऐसे हैं कि इन पर हम बड़े बड़े पूरे एपिसोड कर सकते हैं, इस पर बात कर सकते हैं और होनी भी चाहिए। मुझे तो आज आपके साथ और भी कुछ मुद्दों पर बात करनी थी, जैसे हम
जी मैं लेकिन मैं एक दो बात आपको बताना चाहता हूं बस। देखिए, सिर्फ रेडियोग्राफर, आपके एनेस्थीसिया, फार्मासिस्ट, ये सब चीजों में का अभाव है। लेकिन एक आंकड़ा जो मुझे काफी परेशान किया, जिस आंकड़े ने, जितने भी कर्नाटक के सीएचसी हैं, उन सीएचसीओ में एक सौ बयासी आंखों के विशेषज्ञ, आंखों के सर्जन चाहिए, ठीक है, उसमें से चौदह पद सैंक्शन है और उनमें से मात्र दो पे भर्ती की गई।
ओहो। तो ये है कर्नाटक का रिपोर्ट कार्ड, कर्नाटक की स्थिति, जिसके लिए वो कहते अगा, नहीं अगा रहे कि हमें फिर सरकार में लाइए। गृह मंत्री, प्रधानमंत्री दौरे कर रहे हैं और दावे कर रहे हैं कि उन्होंने एक तरह से कर्नाटक को कहाँ से कहाँ
जो इनका जो दावा है, जो इनका दावा है, जो पिछले जो मैनिफेस्टो था बीजेपी का, उसमें इन्होंने कहा था कि हर जिले में मेडिकल कॉलेज देंगे।
जी।
अभी उनसे पूछना चाहिए, अभी उनसे पूछना चाहिए कि बना क्या।
यहाँ P S C C S C नहीं है। जी।
हाँ, दूसरा मैं आपको बताऊं, हर जिले में वहां पे मेडिकल कॉलेज छोड़िए, हर जिले में डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नहीं है कर्नाटक में। उन्होंने आयुष के आयु, आयुष आयुष की नियुक्ति की बात की थी। इन तो इन सब चीजों पे उनसे सवाल पूछे जाने चाहिए कि
जी, तो मुझे लगता है हम इस पर फिर बात करेंगे, क्योंकि एक एक मुद्दा, जैसे मैंने कहा कि आज तो मुझे आपसे जो माइग्रे, लेबर माइग्रेशन का मामला है, जो मजदूर विस्थापन या पलायन कर रहे हैं आ, काम की स्थिति को लेकर अपनी, और एक किसान आत्महत्या पर मुझे बात करनी थी, कर्नाटक में किस तरह की स्थिति है।
जी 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 जी
तो हम आगे के एपिसोड्स में जरूर आपसे जुड़ेंगे और ये सब भी आंकड़ों के साथ अपने दर्शकों के सामने पेश करेंगे। आज हमने एक मोटा सा आंकड़ा क्राइम को लेकर और स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर रखा और उसी से पता चल जाता है कि कर्नाटक कहाँ खड़ा है।
जी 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 जी
तो बहुत बहुत शुक्रिया राजकुमार जी, हम फिर मिलेंगे।
जी <laughs> जी बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
ठीक है।
तो दोस्तों, आपने सुना कर्नाटक का हाल, राजकुमार जी ने किस तरह बताया, आंकड़ों के जरिए आपको बताया, वो भी सरकारी आंकड़े। कोई यही नहीं कह सकता कि ये सब फर्जी आंकड़े हैं, सब ऐसी इधर उधर की बातें हैं, अखबारों की कतरनें आ गई यूं ही, कहीं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से कोई आंकड़ा ले लिया। ये सब सरकार के आंकड़े हैं। सरकार ने जो राज्यसभा में जवाब दिया मंत्री ने, उस, उससे आंकड़े लिए गए। और ये एक पूरी स्थिति है कानून व्यवस्था को लेकर हमने आपको बताया, और ये स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर। अभी और भी मुद्दे हैं जिन पर बात की जानी ज़रूरी है। एक एक मुद्दा बहुत समय मांगता है, लेकिन <clears throat> जिस तरह की एक, एक समय सीमा होती है किसी भी कार्यक्रम की, तो हमें इसे, इस कार्यक्रम को फिलहाल यहीं ख़त्म करना पड़ रहा है। लेकिन आप हमसे जुड़े रहिए, न्यूज़ क्लिक से जुड़े रहिए, चुनाव चक्र आप देखते रहिए, अपने साथियों को दिखाइए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी साइट को पढ़िए, पढ़ाइए। शुक्रिया, धन्यवाद।